मैं द्थर परवेज अहमत सोफी, मैनेजिंग डिरेक्टर उजाला सिगनस कश्मीर हॉस्पिटल जो हमने यहाँ पर यह हॉस्पिटल बनाया है, हमारा जो बेस है नौर्थ इंडिया में है पूरे नौर्थ इंडिया में हमारे 17 हॉस्पिटल जो ऑपरिशनल है हमारा टार्गेट जो रहता है कि हम टायर टू और टायर थ्री स्टीज को कवर करें सुपर स्पेशलिटी सर्विसिस के लिए आप सब लोगों को यह पता होगा कि जितने भी हमारे इशूस हेल्थ रिलेटेड है वो बहुत ज़्यादा है कोविड जो हमारे यहां आया पूरे देश में आया पूरे वर्ल्ड में आया उससे बहुत ही प्रॉब्लम्स क्रियेट हो गई बैज की डिफिशन्सी क्रियेट हो गई और उसने हमें एक लेसन दिया कि जितना हमारा हेल्थ सेक्टर स्ट्रॉंग होगा उतना हम अपने आपको अपने रिष्टेदारों को बिमारियों से बचा सकते हैं उसी पहल को लेके मैं बहुत टाइम से कोशिश कर रहा था कि एक मल्टी स्पेशलेटी हॉस्पिटल जो एक ही छट के नीचे 24 सारी सर्विसि हम सब लोगों की और उसको लेके हम यह हॉस्पिटल यहां लेके आए हैं इस हॉस्पिटल के बारे में मैं एक थीम बता रहा हूं कि हम कैसे वर्क करते हैं हम जितने भी हमारे कंसल्टन्ट होते हैं जो हमारे डॉक्टर्स होते हैं ऑन रोल रहते हैं यह हॉस्पिटल भी इस यह सारी चीजे एक ही चछत के नीचे मिलेंगे एक ही जगह पर मिलेंगे आपके जितने भी इंवेस्टिकेशन होनी एक ही जगह होंगी आपका डॉक्टर भी यही मिलेगा अभी 21 जुलाई जो आज का दिन है आज हमने एक सॉफ्ट लांच टाइप किया है सॉफ्ट लांच से मतलब है कि हमने अपनी ओपीडी शुरू की है जहां पे कि आपके और्थोपेडिक सर्जन जर्नल सर्जन काडियोलजिस्ट गेस्ट्रेंट्रोलजिस्ट यूरॉलजिस्ट यह सारे डॉक्टर्स गाइनकॉलजिस्ट यह सारे डॉक्टर्स के लिए अवलेबल रहेंगे और कोशिश करेंगे कि बेस्ट से बेस्ट हेल्थ केर सर्विसेश्ट हम अपनी कम्यूनिटी को दे और आने वाले टाइम में अगले वन मंथ वी विल गेट मोर एक्विपमेंट लगेंगे तो हम और कैपेबल हो जाएंगे ज्यादे से ज्यादा क्रिटिकल पेशंट्स लेने में हमारा इस हॉस्पिटल का जो आई सीओ है वो ट्वेंटी बैडड है जिसमें अभी फाय वेंटिलेटर लगेंगे और आने वाले टाइम में हम उन नंबर आफ वेंटिलेट वेंटिलेटि बैडड रखना ही खाली इंपोर्डट नहीं है एक खाली मिशीन नहीं है के लिए हम्में एक ट्रेंड डॉक्टर इ enough यह चाहिए एक ट्रेंट स्टाफ चाहिए है टीम चाहिए इस पैशन्ट के लिए जो यह वैंटिलेटर पे होता इससे हाउस कीपिंग से सब लोगों को बताना चाहता हूं कि हमारे दर्वाजे आपकी खुशाली के लिए ओपन है ओपीडी हमारी यहां शुरू हो गई है तो आप इसका जरूर पूरा से पूरा फाइदा उठाएं यहां आए अपनी एक्सपीरियंस ले और हमारी तरफ से मैक्सिमम कोशिश रहेगी कि हम वो सारी चीजे यहां प्रोवाइड कर पाएं जो यहां डिफिशन्सीज है अभी आने वाले टाइम में जो फेज टू है हमारा हमारा प्लान है हम कैंसर का ट्रीटमेंट जैसे ओंकॉलजी है ओंको सर्जिरी है रेडियेशन ओंकॉलजी है वो भी आने वाले वक्त में ह हम यहां शुरू करेंगे जिससे जो लोगों को बाहर जानी की ज़रूरत पड़ती थी और बहुत पैसा खर्च करने के बाद उनको ट्रीटमेंट करना पड़ता था गर से बाहर रहना पड़ता था और एक ऐसी जगह पर जाना जहां आपको रिलेशनशिप बनानी है तो हम करूंगा और उसके फार्मल्टी जो भी हम उस पर वर्किंग कर रहें मेभी विदे नेक्स्ट वान मंथ वो स्कीम हमारे पास होगी और उस स्कीम से हम बहुत बहुत सारे लोगों को यहां से फाइदा दे लिए